हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET 2021 रिजल्ट आपका आ चुका है दोस्तों। अभी Counselling कैसे होगी, फुल प्रोसीजर हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। और दोस्तों बिल्कुल आसान भाषा में हम आपको समझाएंगे कि Counselling किस प्रकार से होगी, कैसे आपको चॉइस फिलिंग करनी है, कैसे आपको कम नंबरों में अच्छा कॉलेज मिल सकता है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और दोस्तों Counselling के समय आपकी कितनी फीस लगने वाली है और क्या-क्या आपकी बार चेंजेस देखने को मिले हैं और फीस रिफंडेबल है या फिर नॉन रिफंडेबल है। दोस्तों इन सभी बातों की चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं दोस्तों। उससे पहले दोस्तों अगर आप एडमिशन से रिलेटेड कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो मैं आपके सामने एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों NEET 2021 के अंदर लो बजट में एमबीबीएस अगर आप करना चाहते हैं या फिर बीडीएस करना चाहते हैं या फिर बीएएमएस करना चाहते हैं, आपके कम नंबर बन रहे हैं, बजट भी लो है, तो कौन सा कॉलेज आपके लिए बेस्ट हो सकता है और क्या एमबीबीएस अब्रोड भी आप कर सकते हैं क्योंकि वहाँ से कम बजट में आपकी एमबीबीएस हो जाएगी। और मान्यता जो है दोस्तों वो इंडिया की डिग्री हो या फिर अब्रोड की हो, एक जैसी अभी कर दी गई है, ये बात आप सभी जानते ही हैं। साथ में दोस्तों अगर आपके कम नंबर है और आपका फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ा ठीक ठाक है तो उस कंडीशन में आपको कौन सा प्राइवेट कॉलेज मिल सकता है, इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने गूगल फॉर्म का लिंक दिया है, उसको अगर आप फिल कर देते हैं तो कॉन्टैक्ट आपको जो है टीम खुद करेगी और आपको सारी जानकारी देगी। और दोस्तों कॉलिंग नंबर की मैं बात करूँ तो वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, या वहाँ पर आप व्हाट्सएप या कॉलिंग डायरेक्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत जल्दी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप M B B S, B D S या बी, बी एम एस में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपका नहीं हो पा रहा है गवर्नमेंट के थ्रू, तो आप जो है यहाँ पर फॉर्म वगैरह फिल करके जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं आपकी Counselling कैसे होगी, फुल प्रोसीजर के बारे में।
रिजल्ट आने के बाद क्या करना होता है दोस्तों, एमसीसी की वेबसाइट पर जाकर के आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना होता है, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में जाकर के। तो वहाँ पर आप जैसे ही कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में आओगे तो आपके पास कुछ ऐसा सरफेस दिखाई देगा जहाँ पर आपको यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल लेना है, एप्लीकेशन नंबर डाल लेना है, candidate name, mother name, date of birth डाल लेनी है, मोबाइल नंबर में आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और सिक्योरिटी पिन, यहाँ पर जो नीचे ये कोड दिया गया है ये यहाँ पर आपको डाल लेना है और सबमिट कर देना है। इससे आपको क्या होगा दोस्तों, एक लॉगिन आईडी मिल जाएगी और आपको एक पासवर्ड मिल जाएगा। फिर जो है आपको लॉगिन पर आकर के दोस्तों आपको जो है लॉगिन पर आकर के जो है आपको इसके अंदर एंटर हो जाना है और वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन आपका कंप्लीट हो चुका है। फिर ऑप्शन आपके पास आएगा सीट चॉइस का, मतलब कि आपके पास कॉलेजेस आ जाएंगे, उसमें से आपको प्रेफरेंस देनी है कि मेरे को सबसे पहले तो सबसे बेस्ट कॉलेज जो आपको लगता है वो उसमें चूज करना है कि सबसे पहले मेरा जो है यही कॉलेज अगर मेरे को मिलता है तो वो मिले।
एक बात मैं आपको यहाँ पर खोल देता हूँ, अगर आपने पाँच चॉइस दी है और पाँच चॉइस में जो सबसे अच्छा कॉलेज है आपने तीसरे नंबर पर डाल दिया है और उससे जो ऊपर वाला कॉलेज है वो आपको इतना पसंद नहीं है, तो लेकिन अगर आपके मार्क्स इतने हैं जिससे कि वो दूसरे नंबर वाले कॉलेज में आपका एडमिशन हो सकता है, तो आपको वो तीसरा कॉलेज नहीं मिल पाएगा दोस्तों। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये सीट चॉइस जो है, ये प्रेफरेंस देनी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है। आपको सबसे पहले टॉप में वही कॉलेजेज रखने हैं जहाँ पर आपका जाने का मन हो, जहाँ पर आपको कॉलेज अच्छा लगे, जो कॉलेज आप चाहते हो कि आपका ड्रीम कॉलेज है वो कॉलेज आपको ऊपर रखने हैं। उसके बाद ही आपको जो है ऐसे कॉलेज रखने हैं जो आपको कम पसंद है, मतलब सबसे टॉप में वो कॉलेज जिसको सब, सबसे ज़्यादा पसंद, फिर उससे नीचे वो जो उससे कम हो, फिर उससे कम, इस प्रकार आपको सीट चॉइस करनी है। कितनी भी सीट चॉइस कर सकते हैं, कोई भी आपके लिए क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं रखा है। उसके बाद दोस्तों आपको कंफर्म हो जाना है कि हाँ ये मैंने जो प्रेफरेंस चॉइस सेलेक्ट की है ये बिल्कुल सही है। उसके बाद ही आपको लॉक करना है। अगर आपको लग रहा है कि ये ऊपर करूँ या नीचे करूँ तो अच्छे से उसको सोच विचार करके ही लॉक चॉइस करें। उसके बाद आपको जो है रिजल्ट का वेट करना होता है कि आपको सीट अलॉट हुई है या नहीं हुई, और उसके बाद जो है आपको अगर अलॉट हो जाती है तो आपको जो है रिपोर्ट करना होता है उस कॉलेज में जो आपको डेट दी जाएगी। अगर नहीं अलॉट होती है तो सेकंड राउंड के लिए आपको दोबारा से न्यू रजिस्ट्रेशन करना होता है। इसके बाद जो आपको कौन कौन से जो एज वो डॉक्यूमेंट है जो आपको चाहिए होते हैं तो आपको बता देता हूँ। NEET एडमिट कार्ड आपका सबसे पहले जरूरी होता है। NEET एडमिट कार्ड को आपको संभाल के रखना होता है दोस्तों। और NEET 2020 का रिजल्ट या रैंक लेटर जो भी आता है, आपका कितना रैंक आया है वो भी आपको संभाल के रखना है। Class tenth certificate and marksheet रखनी होती है। Class twelfth certificate and marksheet आपके पास होनी चाहिए। Eight passport size photograph same as the one affixed on the application form, उसी तरह की आठ फोटोज होनी चाहिए। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हमारे पास वही सेम फोटो नहीं है तो क्या करें। उस कंडीशन में आप फ़ोटो साइबर वाले के पास जाएं और वहां पर क्या करेंगे कि आप अपना एडमिट कार्ड दे दें, वो एडमिट कार्ड से वो फ़ोटो वैसी की वैसी निकाल देगा। अगर फिर भी नहीं है तो दूसरी फ़ोटो चल जाती है, लेकिन बाद में थोड़ी प्रॉब्लम आती है। इससे पहले ही आप कुछ ना कुछ अपना इंतजाम करके रखें। उसके बाद NEET सीट अलॉटमेंट लेटर आपके पास होना चाहिए। आपको जो है सीट जो भी मिली है वो आप जब रिपोर्टिंग करोगे कॉलेज में तो उस समय आपको वो होना चाहिए। Proof of identity, Aadhaar card, PAN card, passport, driving licence, इनमें से कोई भी एक होना अनिवार्य है, लेकिन आप दोनों रखें, आधार कार्ड और पैन कार्ड, साथ में पासपोर्ट भी हो सके तो। कैटेगरी सर्टिफिकेट आपका अगर BC category, SC category, OBC category जिससे भी आप बिलोंग कर रहे हैं तो वो आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। तो इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है तो अभी अभी उसको ढूंढ लें और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन के साथ इन सभी डॉक्यूमेंट को एक लिफाफे में अपना पैक रखें। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आपकी फ़ीस जो है वो कितनी लगने वाली है। तो फीस की मैं अगर बात करूं तो आपकी जो है यूआर कैटेगरी के अंदर ऑल इंडिया कोटा पे जो होगी Counselling एक हज़ार रुपये आपकी जो फीस लगेगी, और यहाँ पर S C, S T, O B C, P W D की पाँच सौ रुपये फीस लगेगी। तो ये फीस जो है दोस्तों नॉन रिफंडेबल है। ये अगर आप Counselling में हिस्सा ले रहे हैं तो ये देनी ही देनी पड़ेगी, आपकी रिफंड नहीं करी जाएगी। अगर आपको कॉलेज मिले या ना मिले उससे कोई मतलब नहीं है। डीम्ड यूनिवर्सिटी की नॉन रिफंडेबल फीस जो है पाँच हज़ार रुपये और पाँच हज़ार रुपये दोनों ही कैटेगरी के लिए हैं।
तो आपको ये रिफंड नहीं की जाएगी। और साथ में रिफंडेबल ट्यूशन फीस की मैं बात करूं तो ऑल इंडिया कोटा पर आपको जो है दस हज़ार रुपये सिक्योरिटी फीस यूआर कैटेगरी की ली जाएगी, जो अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आपको रिफंड कर दी जाएगी, अगर नहीं भी होता है तो भी रिफंड कर दी जाएगी। और साथ में जो है पाँच हज़ार रुपये जो है S C S T O B C P W D की ली जाएगी। अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो ये आपको वापस कर दी जाएगी, सिक्योरिटी के रूप में ये फीस होती है। डीम्ड यूनिवर्सिटी की मैं बात करूँ तो दो लाख रुपए जो है यहाँ पर इनकी फ़ीस होती है जो रिफंडेबल होती है। दो लाख रुपये आपको देने ही देने पड़ेंगे जब भी आप Counselling में हिस्सा लेंगे। और उसके बाद जो है अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं हो पाता है तो वापस कर दी जाएगी। और S C S T O B C P W D के लिए भी ये दो लाख ही है, लेकिन डीम्ड यूनिवर्सिटी में ये फीस वापस होते हुए कुछ कट भी कर लिया जाता है अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो। डीम्ड सबसे पहले तो आपका यही ऑप्शन है कि आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने की कोशिश करें, अच्छे से सीट चॉइस करें। अगर आपको पता नहीं है कि कैसे सीट चॉइस करना है तो हम जैसे ही सीट अलॉटमेंट सीट की जो लिस्ट आएगी, जो कॉलेज की लिस्ट आएगी, आपको बताएं भी गए ये कॉलेज आप सबसे पहले प्रेफरेंस में दो, बाद में ये कॉलेज दो, सब कुछ आपको जो हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा, आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। दोस्तों आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, ऐसी ही इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे। बाकी आपको मैं बता दूं तो ये आपकी फर्स्ट राउंड की Counselling कब होगी, तो ये अक्टूबर, मिड अक्टूबर के बाद ही आपके होने के चांसेस है, मिड अक्टूबर से पहले नहीं है। बाकी आपको हमारे चैनल पर सभी चीज़ों की नोटिफिकेशन दी जाएगी, डरने घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। आप फ्रेशर स्टूडेंट हैं तो आप हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके रख लें, आपको एक एक अपडेट बिल्कुल आसान लैंग्वेज में हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए आपका दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसी ही अन्य वीडियो पाने के लिए। Thank you.